आज ही डाउटनट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हाय फ्रेंड्स, आज हमें करना है equation and inequation based problem. तो देखो क्वेश्चन है x और y के इक्वेशंस दिए हुए हैं और आपको ऑप्शन वाइज बताना है कि x और y के बीच में आखिर रिलेशन क्या है। तो देखो पहला है four x square minus forty eight x plus one forty three is equals to zero. तो लिख लो four x square minus forty eight x plus one forty three is equal to zero. अब देखो इसको क्या करेंगे, डायरेक्ट श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगा देते हैं क्योंकि इसमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में फैक्टर्स निकालते निकालते बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो देखो श्रीधराचार्य फॉर्मूला क्या होता है, माइनस बी मतलब कि minus of minus forty eight forty eight plus minus b square which is forty eight square minus four into a कितना है, फोर है, और सी कितना है, वन फोर्टी थ्री है, अपॉन टू इंटू ए होता है जो कि फोर हो जाएगा। ठीक है, ये हो गई हमारी x की वैल्यूज। ठीक है, अब y की वैल्यूज के लिए क्या करेंगे, इसमें भी अगर देखें तो इसके वैल्यूज बहुत हाई हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा इसमें फैक्टर्स की इन्वॉल्वमेंट होगी, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको भी सेम श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगाएंगे। तो minus of b which is minus of minus fifty two मतलब कि fifty two plus minus b square which is fifty two square, ठीक है, माइनस फोर ए सी करना होगा। एक सेकेंड, इसको बस रब करके मैं ठीक कर दूँ थोड़ा। माइनस फोर इंटू ए कितना है, फोर है, और सी कितना है, वन सिक्सटी फाइव है, अपॉन टू ए कर देते हैं, टू इंटू फोर। अब हम साइमल्टेनियसली x और y की वैल्यू, दो वैल्यू निकाल लेते हैं। तो 48 plus minus under root forty eight का स्क्वायर कितना होता है, two three zero four minus four into four into one forty three मतलब कि वन फोर्टी थ्री इंटू सिक्सटीन कितना हो जाएगा, two thousand two hundred eighty eight हो जाएगा, अपॉन फोर इंटू टू कितना होता है, एट होता है। इसको आगे और कैलकुलेट करेंगे, पहले इस साइड का सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो ये क्या है, fifty two plus minus fifty two का स्क्वायर कितना होता है, two seven zero four minus four into four into one sixty five दिया हुआ है। इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर आ रहा है two six four zero upon four into two क्या होता है, एट होता है। अब हम प्लस और माइनस देख लेते हैं एक बारी रूट के अंदर। तो 48 plus minus under root two three zero four minus two two eight eight है। तो पहले हम क्या करेंगे, माइनस कर देते हैं इस टर्म को। ये रहा आ रहा है under root sixteen upon eight. उसी तरह यहाँ कर लेते हैं fifty two plus minus under root two seven zero four minus two six four zero निकाल लेते हैं। कितना आ रहा है, सिक्सटी फोर आ रहा है अपॉन एट। अब बहुत ईजी है इनकी वैल्यूज निकालना। क्या हो जाएगा, 48 प्लस माइनस, देखो रूट के अंदर 16 है मतलब रूट के अंदर फोर इंटू फोर है, फोर बाहर आ जाएगा अपॉन एट। उसी तरह यहाँ पे भी क्या होगा, fifty two plus minus root के अंदर सिक्सटी फोर है मतलब एट इंटू एट है, एक एट बाहर आ जाएगा, ठीक है, अपॉन एट। तो हमें x और y की दो अलग अलग वैल्यूज़ मिलने वाली है, एक होगा forty eight plus four upon eight और एक होगा forty eight minus four upon eight. उसी तरह fifty two plus eight upon eight और उसी तरह fifty two minus eight upon eight. ये हैं साइमल्टेनियसली वैल्यूज़। तो इसको सॉल्व करते हैं, x की वैल्यूज़ और यहाँ पर मैं y की वैल्यूज़। तो 48 प्लस फोर कितना हो जाएगा, कैरी ओवर one, fifty two upon eight और ये कितना हो जाएगा 44 अपॉन एट। उसी तरह यहाँ क्या होगा, 52 प्लस एट मतलब कि 60 अपॉन एट और ये क्या हो जाएगा 40, सॉरी 52 माइनस एट, 48 नहीं 44 हो जाएगा, तो 44 अपॉन एट। इन सबको सॉल्व करते हैं, ये आ रहा है 6.5, ठीक है, 8 से जब हम भाग दे रहे हैं 52 को, उसी तरह 44 अपॉन एट भी करना है तो ये आ जा रहा है 5.5 और 60 अपॉन एट कर लेते हैं एक बारी ताकि हमें y की वैल्यू मिल जाए, तो 60 डिवाइडेड बाई एट ये आ रहा है 7.5 और अब हमें एट लास्ट करना है 44 divided by eight which is again 5.5, ठीक है। अब एक बारी हम ये आ गई हैं x की वैल्यूज़ और ये आ गई हैं y की वैल्यूज़। एक चीज़ देख रहे हो कि जो वैल्यू है 5.5, 5.5 ये दोनों की बराबर आई है, मतलब कि इक्वालिटी का केस तो बनता ही बनता है। साथ ही देख रहे हो कि 7.5 6.5 से ज़्यादा बड़ा होता है, मतलब कि y ग्रेटर देन x आ रहा है। तो इसमें आखिर होने क्या वाला है, देखो हमारे पास लेकिन ऑप्शन क्या क्या है, इक्वालिटी की तो ये दोनों ही केस नहीं है तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, लेकिन यहाँ ऑप्शन थ्री देख रखा है कि x is greater than और इक्वल टू y, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकते क्योंकि जो हमारा आंसर है वो है कि y जो है ग्रेटर देन और इक्वल टू x है। सॉरी मैंने यहाँ पे उल्टा बना दिया है। हमारा जो आंसर है वो है y ग्रेटर देन और इक्वल टू x, जो कि इनमें से कहीं पर भी, भी नहीं है, इसलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा option four, not a single relationship is establish between x and y, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से यही आंसर है। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर था। Thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।